और वहीं आज मुख्यमंत्री डॉक्टर mohan yadav भी चुनाव प्रचार में पूरी ताकत झोंकेंगे। Raisen, नरसिंहपुर और रीवा में प्रचार करेंगे।
Raisen में छिंदधाम दर्शन के साथ प्रचार की शुरुआत करेंगे। जेपी नड्डा के साथ रीवा और सतना में मंच साझा करेंगे और नरसिंहपुर में स्थानीय कार्यक्रम में वो शामिल होंगे।
ताबड़तोड़ चुनावी दौरे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर राष्ट्रीय अध्यक्ष और मुख्यमंत्री तक सभी नेता प्रचार में जुटे हुए हैं। इससे पहले हमने आपको बताया प्रधानमंत्री, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और अब स्टार प्रचारकों में एक प्रमुख चेहरा madhya pradesh का मुखिया मुख्यमंत्री डॉक्टर mohan yadav लगातार भारतीय जनता पार्टी के प्रचार में जुटे हुए हैं। Raisen, नरसिंहपुर, रीवा में चुनाव प्रचार उनके द्वारा किया जाना है।
रतलाम में बड़ा हादसा टला, ट्रेन के इंजन में ऊंट फंस गया।
दरअसल यात्रियों की मदद से ऊंट को बाहर निकाला गया और कचनारा के ढोढर स्टेशन के बीच की ये घटना बताई जा रही है। और आप देखिए तस्वीर में, और ये जो तस्वीर है दरअसल ट्रैक पर ऊंट आ जाने की वजह से वो फंस गया इसमें और यात्रियों की मदद से उस ऊंट को लोगों ने बचाया। रतलाम में बड़ा हादसा होने से टला। और इस बीच जो तस्वीर आप देख रहे हैं दरअसल इसमें ट्रेन के इंजन में ऊंट के फंस जाने का ये मामला सामने आया और ट्रेन से उतरकर यात्रियों ने वहां पर मदद की और फंसे हुए ऊंट को जैसे तैसे रेस्क्यू किया। ये ट्रेन के यात्रियों की मदद से ही इसे बचाया गया।
बिल्कुल, और ज्यादा अगर स्पीड में होती ट्रेन तो कुछ बड़ा हादसा भी हो सकता था, लेकिन इस बीच आप देखिए कैसे आसपास के लोगों ने यहाँ पर पहुंचकर इकट्ठा होकर और कुछ सिक्योरिटीज जो यहाँ पर मौजूद थे वो उन्होंने ऊंट को बाहर निकाला।
और इस बीच रीवा से बड़ी खबर आपको बताते हैं, बिजली विभाग के इंजीनियर को गोली मार दी गई है।
इंजीनियर गंभीर रूप से घायल है, अस्पताल में उसे भर्ती किया गया है। V2 mall के पास ये वारदात हुई है।
हालांकि कारण अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाया है कि आखिर गोली क्यों मारी गई, क्या कारण था। और रीवा से ये पूरा घटनाक्रम सामने आया, जहां बता दें कि बिजली विभाग के इंजीनियर को गोली मारी गई है और गोली मारे जाने के पीछे का कारण अभी तक पता नहीं चल पाया है। इंजीनियर गंभीर रूप से घायल है, जिसे हॉस्पिटलाइज कराया गया है। V2 mall के पास इस वारदात को अंजाम दिया गया। रीवा से इस वक्त की बड़ी खबर।
तो बिजली विभाग के इंजीनियर को गोली मारे जाने का ये पूरा घटनाक्रम जो सामने आया, इसमें अभी तक ये कारण स्पष्ट नहीं हो पाया है कि आखिर गोली क्यों मारी गई है। मॉल के पास गोली मारी गई है ऐसा बताया जा रहा है। हालांकि पुलिस इस पूरे मामले में क्या कहती है ये भी देखना अहम होगा। फिलहाल आपको बता दें कि इंजीनियर गंभीर रूप से घायल है और अस्पताल में भर्ती कराया गया है। तो वारदात के बाद उसे हॉस्पिटल ले जाया गया और बिजली विभाग में इंजीनियर के पद पर कार्यरत शख्स जिसे गोली लगी और घायल अवस्था में उसे हॉस्पिटल ले जाया गया और ट्रीटमेंट दिया जा रहा है।
सलमान खान के घर फायरिंग मामले में बड़ा अपडेट आया है। दरअसल मुंबई पुलिस के हाथ एक बड़ा सबूत लगा है।
पुलिस ने एक और बंदूक बरामद की है, कुछ कारतूस उसे मिले हैं। दरअसल सलमान खान के घर पर फायरिंग के लिए इसी बंदूक का इस्तेमाल किया गया था, ऐसा दावा किया जा रहा है। आरोपियों को हिरासत में लिए जाने के बाद लगातार पूछताछ कर उनकी निशानदेही पर बंदूक और कारतूस भी बरामद कर लिए गए हैं। बड़ी जानकारी, सलमान खान के घर मुंबई के बांद्रा स्थित उनके गैलेक्सी अपार्टमेंट पर फायरिंग किए जाने के मामले में आरोपियों की गिरफ्तारी के बाद निशानदेही पर ये हथियार और कारतूस बरामद किए गए।
तो शूटर सागर और शूटर विक्की, इन दोनों को ही गिरफ्तार कर लिया गया था। पहले ही उनसे पूछताछ चल रही है और अब जो पूछताछ चल रही है उसके आधार पर जगह जगह पुलिस जाकर जो है जांच पड़ताल कर रही है। और इस बीच एक बड़ा अपडेट और बड़ी चीज ये कि एक और जो पिस्टल है वो पुलिस को मिली है जो कि इस्तेमाल हुई थी और फिर कुछ गोलियां मिली है। अब उनको लेकर भी आगे जांच की जाएगी।
और खबर भिंड से, जहां डीजे पर डांस को लेकर लोगों के बीच मारपीट हो गई। बारातियों के साथ गांव के लोगों ने जमकर मारपीट की।
लाठी डंडों और बेल्ट से मारपीट की गई है। दो घायल बारातियों को अस्पताल में भर्ती किया गया है। कूप थाना क्षेत्र के सोई गांव का यह मामला बताया जा रहा है। और अब बात नीमच की, जहां आईपीएल क्रिकेट का ऑनलाइन सट्टा पकड़ाया है।
नीमच पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए करीब 9 आरोपियों को गिरफ्तार किया और इस बार आरोपियों से करीब 5 करोड़ रुपए के सट्टे का हिसाब मिला है।
पकड़े गए 2 आरोपियों को पुलिस ने 2 लैपटॉप, पुलिस ने उनसे 28 मोबाइल फोन्स, 7 ATM, 8 chequebooks, 2 bank passbooks और 2 पेन ड्राइव्स, एक कार सहित लगभग 5 करोड़ के क्रिकेट सट्टे का हिसाब जब्त किया। और पुलिस ने ऑनलाइन सट्टे के आरोपियों से 10 और आरोपियों को पूछताछ में चिन्हित किया है, जिनकी गिरफ्तारी के लिए प्रयास लगातार जारी है। और इस आईपीएल में जो सट्टा खिलाने का ये काम करते थे, पुलिस ने पकड़ लिया। और खबर बुरहानपुर से, जहां पर हथियारों का जखीरा बरामद किया गया। करीब 1.5 लाख रुपए की 10 अवैध देसी पिस्टल बरामद की गई है।
खकनार थाना पुलिस की बड़ी कार्रवाई देखने को मिली। दिल्ली के आरोपी को घेराबंदी कर दबोचा है। पाचौरी से हथियार खरीदकर वो जा रहा था। दो आरोपी फरार बताए जा रहे हैं, जिनकी तलाश में पुलिस जुट गई है।
3 आरोपियों पर आर्म्स एक्ट के तहत मामला दर्ज किया गया। कार्रवाई के दौरान जो बरामदगी हुई है उसे आप देख सकते हैं तस्वीरों में, इनके पास कितनी मात्रा में हथियार थे। हालांकि मोबाइल फोन और तमाम जो साक्ष्य हैं वो भी पुलिस ने अपने संरक्षण में रखे हुए हैं और पूछताछ और निशानदेही पर कुछ और आरोपियों की गिरफ्तारी होने की संभावना जताई जा रही है।
और अब बात रायपुर की करेंगे। सीएम साय पीएम के बयान का समर्थन किया है। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने पूर्व पीएम के बयान की निंदा की।
दरअसल देश में करोड़ों ओबीसी, एससी, एसटी भी रहते हैं। दरअसल ये उस बयान का जिक्र है जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने निशाना साधते हुए कहा था कि पहले देश के संसाधनों पर जो अधिकार है वो माइनॉरिटीज का है, मुस्लिमों का है। हालांकि इस पूरे मामले को लेकर इस पर मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने कहा कि सबका अधिकार देश के संसाधनों पर है, देश के सामने लाकर पीएम अच्छा कर रहे हैं।
देखिए, जब देश में यूपीए की सरकार थी और मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री थे तो उन्होंने एक बयान दिया था कि इस देश के संसाधन पर अल्पसंख्यकों का पहला अधिकार होगा। मैं इस बयान की निंदा करता हूं, काहे कि ये देश में अल्पसंख्यकों के अलावा करोड़ों करोड़ों की संख्या में एसटी, एससी, ओबीसी, जनरल के लोग भी रहते हैं और सब देश के लिए चिंता करते हैं, देश के विकास के लिए चिंता करते हैं। तो सबका अधिकार देश के संसाधन में है और तत्कालीन प्रधानमंत्री का बयान की उसमें पहला हक अल्पसंख्यकों का होगा, ये उनका बयान बिल्कुल गलत है और एक सांप्रदायिकता की ओर ये बयान इंगित करता है।
और 24 अप्रैल को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भोपाल